नमस्कार दोस्तों, you welcome you to Gk Tricks. इस वीडियो में हम 1857 ki kranti के 25 इंपॉर्टेंट Questions देखेंगे। साथ में आपको जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट बताऊं उनका भी आप ध्यान रखें। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है और आपको आपके एग्जाम में इस वीडियो से शत प्रतिशत question देखने को मिलेगा। तो वीडियो आप लास्ट तक ध्यानपूर्वक जरूर देखें। और आपके एग्जाम से रिलेटेड अलग से प्लेलिस्ट चैनल पर बना रखी है, तो चैनल को विजिट करके उसमें जितने भी इंपॉर्टेंट Questions वाले वीडियो है वो जरूर देखें और एग्जाम से पहले अधिक से अधिक question की प्रैक्टिस करें। और जब तक आपका सिलेक्शन न हो, आप किसी भी सोर्स से, चाहे आप वीडियो देख के question सॉल्व करें या फिर, अ, टेस्ट सीरीज के माध्यम से question सॉल्व करें, अधिक से अधिक question सॉल्व करें, इससे आपको आपकी तैयारी का हमेशा पता चलता रहेगा। चलिए, अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करें। फर्स्ट question है, 1857 में इलाहाबाद में विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? वीडियो को पॉज करके आप इसका आंसर जरूर लगाएं। अगर आप पॉज करके आंसर लगाते हैं तो इससे आपको आपकी तैयारी का पता चलेगा। 1857 में इलाहाबाद में जो विद्रोह का नेतृत्व किया था वो किया था लियाकत अली ने। ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर सही है, ये आपको ध्यान रखना है। फिर आगे देखते हैं, the great revolt नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? तो the great revolt पुस्तक लिखी गई थी अशोक मेहता के द्वारा। सेकंड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है, ये आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट पुस्तक है और इससे संबंधित एग्जाम में question पूछा भी गया है। आगे देखते हैं फिर, 1857 के विद्रोह में निम्नलिखित नेताओं की मृत्यु का कौन सा क्रम सही है? यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है कि इसमें से कौन सा आंसर सही है। तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो इस प्रकार होगा। सबसे पहले मृत्यु हुई थी कुंवर सिंह, इसके बाद में रानी लक्ष्मीबाई, फिर तात्या टोपे, फिर नाना साहब। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही होगा, 1 2 3 4। तो ये जो क्रम है ये आपको ध्यान रखना है। आगे देखते हैं फिर, अंग्रेजों की राज्य हड़प नीति से निम्नलिखित में से कौन सा प्रभावित नहीं हुआ? चार ऑप्शन दे रखे हैं, कौन प्रभावित नहीं हुए थे? नाना साहब, झांसी की रानी और बहादुर शाह, ये तीनों प्रभावित हुए थे अंग्रेजों की राज्य हड़प नीति से। लेकिन मौलवी अहमद उल्ला शाह ये प्रभावित नहीं हुए थे अंग्रेजों की राज्य हड़प नीति से। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ यहाँ पर सही है। नाना साहब का संबंध था कानपुर से, ये आपको ध्यान रखना है, ये कहाँ के थे? कानपुर के। और झांसी की रानी का संबंध झांसी से था, बहादुर शाह का संबंध दिल्ली से, और मोहम्मद जो ये मौलवी अहमद, अ, उल्ला शाह हैं इनका संबंध था, अ, फैजाबाद से। तो ये आप ध्यान रखें, इंपॉर्टेंट है। और ये जो मोहम्मद मौलवी अहमद उल्ला शाह हैं इनको डंका शाह भी कहा जाता था, डंका शाह। तो ये आपको ध्यान रखना है। फिर नेक्स्ट question देखते हैं। नेक्स्ट question है, 1857 के विद्रोह को प्रथम स्वाधीनता संग्राम किसने कहा था? मोस्ट इंपॉर्टेंट question है और ये question एक दो एग्जाम में पूछा भी गया है। तो 1857 के विद्रोह को प्रथम स्वाधीनता संग्राम कहा था बी डी सावरकर ने। फर्स्ट नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है, ये आपको ध्यान रखना है। फिर आगे देखते हैं, आगे दे रखा है, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने रानी लक्ष्मीबाई के सिपाहियों और अफसरों को अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने के लिए भड़काया था? तो ये कौन थे? चार ऑप्शन दे रखे हैं।
तो इसका जो सही आंसर है वो है लक्ष्मण राव। लक्ष्मण राव ने सिपाहियों और अफसरों को अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने के लिए भड़काया था ताकि वे रानी लक्ष्मीबाई की सहायता कर सके। ये आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट नाम है लक्ष्मण राव। आगे देखते हैं, नीमच में विद्रोह कितने तारीख को हुआ था? तो जो नीमच में विद्रोह हुआ था वो हुआ था तीन जून अठारह सौ सत्तावन को, और किसके नेतृत्व में हुआ था ये भी आप जरूर ध्यान रखें, इंपॉर्टेंट है। ये हुआ था हीरा सिंह के नेतृत्व में। इंपॉर्टेंट है, हीरा सिंह के नेतृत्व में तीन जून अठारह सौ सत्तावन को नीमच में विद्रोह हुआ था। आगे दे रखा है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के लिए कथित रूप से किस तिथि को निश्चित किया गया था? तो कौन सी तिथि निश्चित की गई थी? ये की गई थी इकतीस मई अठारह सौ सत्तावन। मोस्ट इंपॉर्टेंट question है और ये आपको ध्यान रखना है, इकतीस मई अठारह सौ सत्तावन निश्चित की गई थी, लेकिन दस मई अठारह सौ सत्तावन को विद्रोह हो गया था मेरठ में। तो ये आप जितने भी फैक्ट है ये आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट question है, कब मेरठ छावनी के सिपाहियों ने चर्बी लगे कारतूसों को प्रयोग करने से इनकार कर दिया? ये भी काफी इंपॉर्टेंट question है। तो 24 अप्रैल को मेरठ छावनी के सिपाहियों ने चर्बी लगे कारतूसों के प्रयोग से इनकार कर दिया। तो ये फैक्ट आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। और जो इसमें सैनिक थे मेरठ छावनी में उस समय उस समय थे नब्बे, मतलब नब्बे सैनिकों ने, सिपाहियों ने चर्बी लगे कारतूसों के प्रयोग से इनकार कर दिया था चौबीस अप्रैल को। ये आपको ध्यान रखना है। फिर आगे देखते हैं, ऐसा किसने कहा था कि यदि सिंधिया क्रांति में शामिल हो जाता तो हमें ब्रिटेन वापस लौटना पड़ता? तो ये जो कथन है, ये कथन किसका है? ये कथन था लॉर्ड कैनिंग का। तो ये आपको ध्यान रखना है, लॉर्ड कैनिंग ने कहा था कि यदि सिंधिया क्रांति में शामिल हो जाता तो हमें ब्रिटेन वापस लौटना पड़ता। जो नेक्स्ट question है हमारा वो है, उनतीस मार्च को बैरकपुर छावनी में एक सैनिक मंगल पांडे ने किस अंग्रेज अधिकारी की हत्या कर दी थी? तो मंगल पांडे ने किसकी हत्या की थी उनतीस मार्च को बैरकपुर छावनी में? तो मंगल पांडे ने की थी फ्यूजन और गफ, इन दोनों की हत्या की थी, यानी दोनों, ये आपको ध्यान रखना है, इन दोनों की हत्या कर दी थी मंगल पांडे ने बैरकपुर छावनी में उनतीस मार्च को। और इनका संबंध किस नेटिव इन्फेंट्री से था? तो चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री से इनका संबंध था। और ये question कई अधिक बार एग्जाम में पूछा गया कि मंगल पांडे को कब फांसी दी गई थी? तो आठ अप्रैल को मंगल पांडे को फांसी दी गई थी। इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना है। आगे देखते हैं, अठारह सौ सत्तावन ki kranti के समय कुंवर सिंह कहाँ के विद्रोही थे? तो कुंवर सिंह कहाँ के विद्रोही थे? कुंवर सिंह थे जगदीशपुर के विद्रोही। ये आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट आगे देखते हैं, आगे हैं कौन सा युग्म गलत है, केंद्र दे रखे हैं और विद्रोही दे रखे हैं। तो यहाँ पर आपको जो गलत युग्म है वो चयन करना है। दिल्ली के सामने दे रखा है दिल्ली के विद्रोही बहादुर शाह जफर, लखनऊ के सामने दे रखे हैं बेगम हजरत महल, कानपुर के सामने दे रखे हैं नाना साहब, फैजाबाद के सामने दे रखे हैं मौलवी अहमद उल्ला शाह और झांसी के सामने दे रखे हैं लियाकत अली। तो कौन सा युग्म यहाँ पर गलत है? तो यहाँ पर जो गलत युग्म है वो है सबसे लास्ट वाला फाइव नंबर पर, ठीक है। झांसी, झांसी में जो विद्रोही थे वो थे रानी लक्ष्मीबाई, नॉट की लियाकत अली। लियाकत अली ने विद्रोह का नेतृत्व किया था इलाहाबाद से। तो ये question काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इस तरह के question एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं। केंद्र और जो ये विद्रोही होते हैं कभी कभार यहाँ ऐसे असंगत वाले पूछे जाते हैं, कभी सुमेलित करने वाले पूछे जाते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। ये केंद्र है और इनके ये सामने विद्रोही दे रखे हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। फिर नेक्स्ट question लेते हैं। नेक्स्ट question है 1857 ki kranti में किस अंग्रेज अधिकारी ने झांसी के विद्रोह को दबाया था? ये question भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो झांसी के विद्रोह को किसने दबाया था? झांसी के विद्रोह को दबाया था ह्यूरोज ने। ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर सही है, ये आपको ध्यान रखना है। फिर नेक्स्ट question देखते हैं, सम्मिलित कीजिए। केंद्र दे रखे हैं और अंग्रेज अधिकारी दे रखे हैं, और ये वे अंग्रेज अधिकारी हैं जिन्होंने विद्रोहियों का दमन किया था। तो दिल्ली के सामने दे रखे हैं निकोलस और हडसन, लखनऊ के सामने दे रखे हैं कैंपबेल, जगदीशपुर के सामने दे रखे हैं विलियम टेलर, फैजाबाद के सामने दे रखे हैं विंसेंट आयर, बरेली के सामने दे रखे हैं नील। तो आपको यहाँ पर वीडियो को पॉज करके इनको सुमेलित करना है क्या ये किस क्रम में सुमेलित होंगे। तो अब मैं आपको इसका आंसर बताता हूँ। यहाँ पर ये जितने भी दे रखे हैं ये सारे के सारे सुमेलित हैं। तो अब आपको ध्यान रखना है कि दिल्ली में विद्रोहियों का दमन किया था निकोलस, निकलसन और हडसन ने। लखनऊ में कैंपबेल, जगदीशपुर में विलियम टेलर, फैजाबाद में विंसेंट आयर और बरेली में नील, इन्होंने विद्रोहियों का दमन किया था। तो ये जितने भी फैक्ट है ये आपको ध्यान रखने हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनसे भी एग्जाम में question देखा गया है। आगे देखते हैं, बहादुर शाह जफर को अंग्रेजों ने गिरफ्तार कर कहाँ पर भेज दिया था? तो कहाँ पर भेज दिया था? रंगून की जेल में। ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर सही है। और इनको गिरफ्तार कहाँ पे किया गया था? इनको गिरफ्तार किया गया था हुमायूं के मकबरे से, जो कि दिल्ली में बना हुआ है, वहां पर इनको गिरफ्तार किया गया था। हुमायूं का मकबरा किसने बनाया था? तो इनकी जो बेगम थी हाजी बेगम ने ये बनाया था पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में। ये हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था, अगर आपने नहीं देखा है तो वो वीडियो जरूर देखें चैनल को विजिट करके। आगे देखते हैं, भारतीय क्रांतिकारियों ने में एकमात्र मर्द रानी लक्ष्मीबाई थी, यह किसने कहा था? कथन से संबंधित भी एग्जाम में question पूछे जाते हैं। तो यह कथन किसका था कि भारतीय क्रांतिकारियों में एकमात्र मर्द रानी लक्ष्मीबाई है, लक्ष्मीबाई थी, ये किसने कहा था? ये कहा था ह्यूरोज ने, और ह्यू-, ह्यूरोज ने ही झांसी में विद्रोहियों का दमन किया था, तो ये आपको ध्यान रखना है। और जो लक्ष्मीबाई थी, लक्ष्मीबाई, अ, जब झांसी में नेतृत्व कर रही थी तो कुछ विद्रोहियों ने झांसी के किले के दरवाजे खोल दिए, फिर अंग्रेज झांसी के किले में आ गए थे। तो फिर लक्ष्मीबाई वहाँ से कैसे भी करके निकल गई किले से, झांसी के किले से। फिर वो पहुँची कालपी, और ये कालपी वही है जहाँ पर राणा सांगा की मृत्यु हुई थी। कालपी जब पहुँची तो कालपी में वो मिली तात्या टोपे से, फिर इन दोनों ने मिलकर ग्वालियर पर विजय प्राप्त की थी। फिर बाद में अंग्रेजों ने ग्वालियर पर भी अधिकार कर लिया था। तो ये फैक्ट आप ध्यान रखें। आगे देखते हैं फिर निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है। केंद्र दे रखे हैं और विद्रोही दे रखे हैं। आगे हमने और डिस्कस किए हैं और यहाँ पर जितने भी बच रहे हैं वो हम डिस्कस कर लेते हैं ताकि एग्जाम में कहीं से भी question बने तो आपको आपका आंसर आना चाहिए। तो बरेली के यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा युग्म गलत है। यहाँ पर दे रखा है बरेली के सामने दे रखे हैं खान बहादुर खान, इलाहाबाद के सामने दे रखे हैं लियाकत अली, फतेहाबाद के सामने दे रखे हैं अली मुल्ला, बडोल के सामने दे रखे हैं साहूमल और सिंहभूम के सामने दे रखे हैं नील। तो यहाँ पर कौन सा युग्म गलत है वो आपको बताना है। तो यहाँ पर जो गलत युग्म है वो है सिंहभूम नील। सिंहभूम के जो विद्रोही थे वो थे गोनू, नॉट की नील। नील तो एक अंग्रेज अधिकारी थे जिन्होंने जो कि जिन्होंने बरेली के जो विद्रोहियों का दमन किया था। तो ये आपको ध्यान रखने हैं, इंपॉर्टेंट है। वापस देख लेते हैं जल्दी से। बरेली के जो विद्रोही थे वो थे खान बहादुर खान, इलाहाबाद के थे लियाकत अली, फतेहाबाद के थे अली मुल्ला, बडोल के थे साहूमल, सिंहभूम के थे गोनू। नेक्स्ट question है, तात्या टोपे को उसके किस दोस्त ने नरवर एमपी में एमपी के जंगलों में अंग्रेजों को पकड़वा दिया था? तो ये इनके दोस्त कौन थे? ये थे मानसिंह। ये आपको ध्यान रखना है, मानसिंह ने इनके साथ धोखाधड़ी करके नरवर एमपी के जंगलों में अंग्रेजों के द्वारा इनको पकड़वा दिया था और फिर शिवपुरी में इनको फांसी दे दी गई थी अठारह सौ उनसाठ में। नेक्स्ट question है, अंग्रेजों ने किस विद्रोहियों को पकड़ने के लिए पचास हजार रुपये का इनाम रखा था? तो किस विद्रोही को पकड़ने के लिए इन्होंने ये इनाम रखा था? ये रखा था इन्होंने मौलवी अहमद उल्लाह। इनको पकड़ने के लिए अंग्रेजों ने पचास हजार रुपये की राशि का इनाम रखा था। ये आपको ध्यान रखना है। और मैं आपको आगे बता चुका हूँ कि इनका संबंध कहाँ से था, तो इनका संबंध था फैज़ाबाद से। और फैज़ाबाद में अंग्रेज जो किस अंग्रेज अंग्रेज अधिकारी ने विद्रोहियों का दमन किया था, उनका नाम क्या है? उनका नाम है बिसेंट आयर। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। बिसेंट आयर ने विद्रोहियों का दमन किया था फैज़ाबाद में, और फैज़ाबाद के विद्रोही कौन थे? मौलवी अहमद उल्ला शाह। नेक्स्ट question है, 1857 ki kranti के जो प्रमुख प्रतीक चिन्ह क्या थे? ये question भी कई बार पूछा गया है। तो कमल का फूल और चपाती, ये दोनों 1857 ki kranti के प्रतीक चिन्ह थे। आगे देखते हैं 1857 ki kranti की मुख्य योजना किसने तैयार की थी? तो 1857 ki kranti की मुख्य योजना तैयार की थी नाना साहब, पेशवा, रंगोजी बापू और अली मुल्ला। उपयुक्त सभी, उपरोक्त सभी तीनों ने 1857 की मुख्य योजना तैयार की थी। तो इन तीनों का नाम आपको याद होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट question देखते हैं। नेक्स्ट question है 1857 ki kranti के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो 1857 ki kranti के समय भारत का गवर्नर जनरल था Lord Canning. Option number 3 यहाँ पर सही है, ये आपको ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। आगे देखते हैं, निम्न में से कौन 1857 ki kranti के समय नेपाल नहीं गए थे? तो यहाँ पर ऑप्शन दे रखे हैं, तो नाना साहब और हजरत जो महल है, बेगम हजरत महल, ये दोनों नेपाल चले गए थे बाद में। और जो रामचंद्र पांडुरंग है, इनका वास्तविक नाम था तात्या टोपे, ये नेपाल नहीं गए थे, बल्कि इनको तो पकड़वा दिया था इनके दोस्त ने ही, और बाद में इनको फांसी दे दी गई थी। तो ये फैक्ट आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट फैक्ट है। आगे देखते हैं, आगे दे रखा है 1857 ki kranti के समय किस अंग्रेज अधिकारी को लखनऊ में जिंदा जला दिया गया था? तो 1857 ki kranti के समय हेनरी लॉरेंस को लखनऊ में जिंदा जला दिया गया था। तो ये आपको ध्यान रखना है, काफी इंपॉर्टेंट question है। हेनरी लॉरेंस को लखनऊ में जिंदा जला दिया गया था 1857 ki kranti के समय। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे 25 इंपॉर्टेंट question 1857 ki kranti से संबंधित। अगर आपने 1857 ki kranti का जो वीडियो है राजस्थान से संबंधित वो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे रखी है, वो भी जरूर देखें। उसमें हमने जो संबंधित हैं राजस्थान से 1857 kranti के जितने भी question वो लिए हैं, वो भी जरूर देखें। काफ़ी अधिक स्टूडेंट ने वो वीडियो देखा है, अगर आपने नहीं देखा है तो वो देखें और हर question अटेम्प्ट करें और अपने तैयारी को सुनिश्चित करें। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में बस इतना ही है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।